Hello everyone, welcome to study explosion. आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है SIMPLIFICATION. ठीक है, तो SIMPLIFICATION सबसे पहले हम करेंगे based on addition, based on addition. ठीक है, तो पहला कंसेप्ट है हम हमारा sum of first n natural number. जब भी हमें एन नेचुरल नंबर का सम निकालना हो, अब ये एन क्या है, एन जैसे आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है वन टू थ्री, एन होगा जहाँ पे टेन। तो नेचुरल नंबर कौन से हैं, सबसे पहले नेचुरल नंबर बता दूँ। तो नेचुरल नंबर है all counting number are called natural number. ठीक है, काउंटिंग हमारी कहाँ से स्टार्ट होगी, वन से, तो one two three four so on, कहाँ तक, नो एंड पॉइंट, क्योंकि काउंटिंग का को, कोई भी एंड पॉइंट नहीं है। तो जब भी हमें सम ऑफ नेचुरल नंबर का सम निकालना हो तो देखिए हमें क्या करना है, n into n plus one by two कर देना है। ठीक है, n into n plus one by two कर देना है। अब एन क्या है, एन हो गए number of terms. Number of terms कितनी है देखिए, one two three so one, इसी तरह से कहाँ तक है, टेन तक। तो एन आपका क्या हो गया, टेन। तो मेथड क्या है, n n plus one by two. तो एन है आपका ten, ten into n plus one करेंगे तो टेन प्लस वन हो जाएगा, ठीक है, बाय टू। तो टू इंटू फाइव करेंगे टेन हो जाएगा, ठीक है, टेन कट जाएगा आपका फाइव से, तो ये बन जाएगा five into ten plus one करेंगे तो इलेवन बन जाएगा, तो इलेवन इंटू फाइव करेंगे फिफ्टी फाइव हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फिफ्टी फाइव। ठीक है, इसकी एक ट्रिक को देखिए, जब भी आपको नेचुरल नंबर का सम निकालना हो तो जो एन टर्म होगी यानी कि जे टर्म, इसको हाफ कर लेना, तो टेन है, टेन को हाफ करेंगे टेन बाई टू बन जाएगा, यानी कि फाइव आ जाएगा। ठीक है, फाइव आएगा तो आपने एक फाइव इसके साथ और ऐड कर देना है, सिंपल, यही होगा आपका आंसर। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो। चलिए नेक्स्ट एक और ऐसा ही एग्जांपल लेते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one plus two plus three plus four plus five plus so on plus hundred, मतलब आपके नेचुरल नंबर है वन से लेकर हंड्रेड तक। तो देखिए अब मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ क्या करना है ट्रिक से। मैंने कहा इस एनथ टर्म का हाफ कर देना है, तो हाफ करेंगे, हंड्रेड का हाफ होगा हंड्रेड बाई टू, यानी कि फिफ्टी बन जाएगा। ठीक है, तो आपने जो भी आंसर आएगा एक बार उस आंसर को और ऐड कर देना है, लगा देना है इसके साथ, तो फिफ्टी फिफ्टी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। चलिए मेथड से भी कर लेते हैं इसे। मेथड क्या था, n into n plus one by two. अब एन क्या होगा, एन होगा आपका नंबर ऑफ टर्म्स। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है देखिए, वन से लेकर अगर हंड्रेड तक जाना हो तो कितनी टर्में बनती है, हंड्रेड। ठीक है, तो ये बन जाएगा hundred into n plus one करेंगे, हंड्रेड प्लस वन करेंगे तो हंड्रेड वन हो जाएगा बाय टू। अब टू फिफ्टी से हंड्रेड कट जाएगा तो fifty into one zero one करेंगे तो ये बन जाएगा आपका फिफ्टी फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है, फाइव जीरो फाइव जीरो होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए ट्रिक से भी यही था और मेथड से भी यही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one plus two plus three plus four plus so on plus thousand, ठीक है। तो डायरेक्ट ट्रिक से देखिए, थाउजेंड का हाफ करेंगे तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है, और फाइव हंड्रेड के साथ एक और फाइव हंड्रेड लगा दो तो five zero zero five zero zero होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर मेथड से करना चाहते हो तो मेथड क्या कहता है, N into N plus one by two, तो एन कितना है, नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, थाउजेंड से, into one thousand one divide by two, तो टू इंटू फाइव हंड्रेड करेंगे तो वन थाउजेंड बन जाएगा, तो five hundred into one thousand one करेंगे तो आपका फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड होगा राइट आंसर। देखिए तो आप हमेशा क्या करिए, ट्रिक्स से ही करिए। इसी तरह से अगर टेन थाउजेंड तक आ जाएगा तो क्या करना है, टेन थाउजेंड तक आएगा तो इसका हाफ करोगे टेन थाउजेंड का तो बन जाएगा फाइव थाउजेंड, तो इसके साथ एक और फाइव थाउजेंड ऐड कर देना, यही होगा आपका आंसर। अब मेथड से आपने इसे खुद करके चेक करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one plus sorry eleven plus twelve plus thirteen plus fourteen plus so on plus twenty. अब देखिए ये नेचुरल नंबर मतलब स्टार्टिंग से नहीं है, ठीक है। नेचुरल नंबर कौन से होते हैं, जो वन से स्टार्ट हो, टू थ्री सो ऑन चले, तो ये नेचुरल नंबर नहीं है। लेकिन अगर देखिए ये है आपका इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक, इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक, अगर मैं वन से लेकर ट्वेंटी तक लिखूं, ठीक है, वन से लेकर ट्वेंटी तक लिखूं और उनमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं वन से लेकर टेन तक, तो हमारे पास क्या बचेगा, इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक, ठीक है। दोबारा देख लो, अगर मैं वन से लेकर ट्वेंटी तक नंबर लिखूं और वन से लेकर ट्वेंटी में से वन से लेकर टेन तक के माइनस कर दूं, बाहर निकाल दूं, तो बचेंगे क्या, इलेवन में, इलेवन से ट्वेंटी तक, वही हमने निकालने थे, ठीक है। यानी कि अगर मैं इसे इस तरह से लिखूं, one plus two plus three plus so on plus twenty, मतलब वन से ट्वेंटी तक लिख लूँ और इनमें से बाहर निकाल दूँ मैं वन से लेकर one plus two plus three plus one plus ten तक, मतलब ट्वेंटी में से अगर मैं टेन तक बाहर निकाल दूं तो बचेंगे क्या हमारे पास टेन, कहाँ से, इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक, ठीक है। अब ये देखिए, ये आपके बन गए वन से लेकर ट्वेंटी तक, तो वन से लेकर ट्वेंटी तक करेंगे तो मेथड क्या कहता है, N into N plus one by two minus ये आपके बन गए वन से लेकर टेन तक। अब वन से लेकर टेन तक करना है तो आप जहाँ तो सीधा लास्ट टर्म का हाफ कर लीजिए, वो फाइव बनेगा, तो एक और फाइव लगा दो दीजिए इसके साथ, ठीक है, तो ये बन जाएगा फिफ्टी फाइव। अब n into n plus one, n term में कितनी है ट्वेंटी, तो ये बन जाएगा ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी प्लस वन करेंगे तो ट्वेंटी वन बाय टू, तो टू इंटू टेन होगा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी वन इंटू टेन करेंगे तो टू वन जीरो आ जाएगा। इन इसमें से माइनस कर देंगे हम fifty five, two one zero में से फिफ्टी, टू वन जीरो में से फिफ्टी फाइव माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा one five five, one double five होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गई हो। अब जहाँ से दिमाग में ये क्वेश्चन भी पुट हो रहा है कि सर इलेवन ट्वेल्व थर्टीन सिंपल हम इसे प्लस भी तो कर सकते थे, ठीक है, हाँ कर सकते थे, बट आप ये सोचिए अगर यही टर्म में फिफ्टी सेवन फिफ्टी एट इस तरह की होती तो वहाँ पे प्लस करने में, एडिशन करने में बहुत टाइम वेस्ट हो जाना था, ठीक है। इसलिए ट्रिक यहाँ पे लगा रहा हूँ ताकि इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आए आप उसे आसानी से कर लो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, two plus two two plus three time two plus four time two. तो ध्यान दीजिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए आपने क्या करना है, सभी टर्में टू में हैं, ठीक है, तो आप टू को कॉमन ले लीजिए, अंदर बच जाएगा वन, टू इंटू वन करेंगे फर्स्ट टर्म आ जाएगी, plus one one two into eleven करेंगे तो ट्वेंटी टू आ जाएगा, प्लस थ्री टाइम वन करेंगे, three time one into two करेंगे तो थ्री टाइम टू आ जाएगा, plus four time one into two करेंगे तो फोर टाइम टू आ जाएगा, ठीक है। अब जहाँ से क्या करना है, टू आपका एज it is आ जाएगा। अब देखिए कितने वन है, एक, कितने वन है, टू टाइम, थ्री टाइम और फोर टाइम, ठीक है। अब one two three four multiply two करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सीधा सीधा टू फोर सिक्स एट, ठीक है। आप इसे डबल कर लीजिए तो टू फोर सिक्स एट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, four time four, three time four, two time four, one time four का एडिशन क्या होगा, ठीक है। तो इसी को हम इस तरह से भी तो लिख सकते हैं, four plus four four plus three time four plus four time four, क्योंकि बात तो एक ही है, ठीक है। हमें, हमने करना है ऐड, एडिशन करनी है, चाहे आप इसको लेकर करो चाहे आप राइट साइड से लेकर चलो, ठीक है। अब ये लास्ट क्वेश्चन की तरह बन गया, तो इसमें कॉमन क्या है, फोर, तो अंदर आपका बच जाएगा वन टू थ्री फोर। तो फोर की multiply one two three four से करनी है। तो देखिए सबसे पहले फोर इंटू फोर करेंगे sixteen, one carry, four into three करेंगे ट्वेल्व और one thirteen, one carry, four into two करेंगे एट और वन नाइन आ जाएगा, फोर इंटू वन करेंगे फोर, तो फोर नाइन थ्री सिक्स होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, point two plus point two two plus point two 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 plus point four time two, ठीक है। तो देखिए टू है, टू को आप कॉमन ले लीजिए, अंदर आ जाएगा point one plus point one one plus point one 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 plus point four time one, ठीक है। तो टू एज it is आ जाएगा, अंदर आपका पहले पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन में हमने किया था two plus two two plus three time two plus four time two, ठीक है। तो जब टू कॉमन लिया था तो अंदर बच गया था आपका वन टू थ्री फोर। अब याद रखना, मान लो कोई टर्म है, यह है फाइव फोर थ्री सेवन, तो इस प्लेस को कहते हैं वंस प्लेस, ये होगी आपकी टेंथ प्लेस, इसको कहेंगे टेंथ प्लेस, और ये होगी आपकी हंड्रेड प्लेस, ठीक है। तो जब भी पॉइंट के आगे वाली टर्म को ऐड करना हो तो आपने क्या करना है, राइट साइड वाली टर्म पहले लिखनी है, ठीक है। यानी कि आपने जहाँ पे लिखा था one two three four simple में, अगर पॉइंट में लिखोगे तो आप इस साइड से लिखेंगे फोर थ्री टू वन, तो ये पॉइंट के आगे आपका आ जाएगा फोर थ्री टू वन। अगर डाउट है तो मैं फिर भी समझा देता हूँ। देखिए जब भी इन्हें हम ऐड करेंगे सिंपल वे में तो ये आपका आ जाएगा पॉइंट वन, ठीक है। याद रखना पॉइंट के नीचे हमेशा पॉइंट आएगा, तो point one one, point one one one, point four time one. देखिए इसे ऐड करेंगे तो वन का वन आ जाएगा, वन और वन टू आ जाएगा, थ्री टाइम वन थ्री आ जाएगा, फोर टाइम वन फोर आ जाएगा, तो फोर थ्री टू वन, ठीक है। तो point four three two one बना। तो अब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, टू इंटू वन करेंगे टू आ जाएगा, टू इंटू टू करेंगे फोर आ जाएगा, टू इंटू थ्री करेंगे सिक्स आ जाएगा, टू इंटू फोर करेंगे तो एट आ जाएगा और पॉइंट एज it is आ जाएगा। तो आपका आंसर बन जाएगा point eight six four two, point eight six four two होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसी तरह से पॉइंट में और क्वेश्चन आ जाए तो आपने इसी तरह से करने हैं, इसी ट्रिक के साथ करने हैं, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट कंसेप्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका unit digit concept. Unit digit concept, ठीक है। यूनिट डिजिट क्या है, जैसे कोई टर्म है, जैसे इसी क्वेश्चन की फर्स्ट टर्म है फोर सिक्स फाइव, तो इस वाली प्लेस को कहते हैं यूनिट प्लेस, ठीक है। तो इनका सम, यूनिट डिजिट का कंसेप्ट देखिए। अब हमने करना है four six five plus five two two plus five four one, तो आप इसे simple four six five, five two two, five four one से भी कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से। बट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जितना टाइम हमारा सेव हो सके हमें उसे सेव करना है, ठीक है। अब यूनिट डिजिट कंसेप्ट क्या कर, कहता है कि आपने हिट एंड ट्राई लगाना है यूनिट यूनिट वाली प्लेस से और सीधा आंसर मतलब ऑप्शन देख के आंसर लगा देना है। देखिए अब किस तरह से मैं कह रहा हूँ, पहले तो हम इसे सिंपल वे से सॉल्व भी कर लेते हैं। ये बना आपका फाइव टू सेवन और one eight, six two eight four twelve, two आ गया one carry, five five ten four fourteen और वन फिफ्टीन, तो वन फाइव टू एट होगा इसका आंसर ऑप्शन ए, ठीक है। लेकिन यूनिट डिजिट कंसेप्ट क्या है, देखिए टर्म है आपकी four six five plus five two two plus five four one, ठीक है। कंसेप्ट देखिए इसे, यूनिट डिजिट ये प्लेस है, ये है और ये है। आपने क्या करना है, यूनिट वाली प्लेस का सम करना है। तो वन प्लस टू करेंगे थ्री बन जाएगा, थ्री प्लस फाइव करेंगे तो एट बन जाएगा, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू ऑप्शन कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें एट है लास्ट डिजिट यूनिट प्लेस, तो लास्ट डिजिट देखिए सिर्फ ऑप्शन ए में ही एट है, तो ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब कई बच्चों के दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि सर अगर ज़रूरी थोड़ी ना कि मतलब फर्स्ट वाले ऑप्शन में ही एक ही ऑप्शन में एट हो, दो में भी हो सकता है, तीन में भी हो सकता है, हो सकता है, मैं मानता हूँ इस बात को, ठीक है, लेकिन सभी ऑप्शन में एट नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा दो में हो सकता है। अब दो में होगा तो क्या करना है, आपने टेंस वाली प्लेस का भी सम कर लेना है। फिर देखिए फोर, फोर प्लस टू करूँगा सिक्स, सिक्स और सिक्स करूँगा ट्वेल्व, तो टू आएगा। अब देखिए अकॉर्डिंग टू ऑप्शन टू एक में ही होगा फिर, तो आपने इस तरह से ही करना है, ठीक है। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गई हो। और एग्जांपल देखते हैं इसकी। अब देखिए टाइम सेविंग कैसे होती है, ये चीज़ देखिए, ठीक है। अब यूनिट कंसेप्ट क्या कहता है, अब देखिए यूनिट प्लेस ये, ये वाली यूनिट प्लेस है, ठीक है, जिसको हम वंस प्लेस भी कहते हैं। देखिए एट प्लस थ्री करूँगा इलेवन, इलेवन और one twelve, twelve plus seven करूँगा तो नाइनटीन, नाइनटीन प्लस सिक्स करूँगा तो twenty five, twenty five plus three करूँगा तो ट्वेंटी एट बनेगा, जिसकी वंस प्लेस यूनिट प्लेस क्या है एट। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन देखिए एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें एट लगा है, तो आपने सीधा सीधा इसे आंखें बंद करके आंसर लगा देना है, ठीक है। देखो कितना टाइम सेव हुआ हमारा, बिना मतलब पूरा क्वेश्चन सॉल्व किए, सिर्फ ऑप्शन से ही कर दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपका six nine eight seven minus two three four five plus eight nine seven. तो आप क्या कर लीजिए, सबसे पहले सम वाली टर्मों का सम कर लीजिए और उसमें से माइनस कर लीजिए। तो सेवन प्लस सेवन करूँगा फोर्टीन आ जाएगा, फोर्टीन माइनस फाइव करूँगा तो फोर्टीन में से फाइव जाएगा तो नाइन आ जाएगा। तो लास्ट यूनिट प्लेस नाइन एक ही ऑप्शन की है, सीधा सीधा आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगर हम चेक करना चाहें तो चेक भी कर सकते हैं। इन दोनों का सम करेंगे six nine eight seven, sum करेंगे eight nine seven, seven seven fourteen, four one carry, nine eight और वन, नाइन और नाइन एटीन बन जाएगा, वन कैरी, फिर वन ऐड होगा तो नाइन और नाइन एटीन बन जाएगा, वन कैरी, सिक्स और वन सेवन बन जाएगा, ठीक है। ये हुआ इन दोनों टर्मों का सम। इसमें से हमें माइनस करना है two three four five, two three four five. देखिए फोर में से फाइव नहीं निकलेगा तो एट से कैरी लेंगे, फोर्टीन बन जाएगा। फोर्टीन में से फाइव जाएगा तो नाइन आ जाएगा, जहाँ पे सेवन रह जाएगा, सेवन में से फोर जाएगा तो थ्री आ जाएगा, एट में से थ्री जाएगा फाइव आ जाएगा, सेवन में से टू जाएगा फाइव आ जाएगा। तो डबल फाइव थ्री नाइन होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one by three point five plus one by five point seven plus one by seven point nine plus one by nine point eleven plus one by eleven point thirteen plus one by thirteen point fifteen, इसका सम क्या होगा ये बताना है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन, कुछ बच्चे इस, इस तरह का क्वेश्चन देख के छोड़ देते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं ये कितना सिंपल क्वेश्चन है। देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, बस एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो नीचे डिफरेंस है क्या सेम है। थ्री और फाइव का अगर डिफरेंस देखें तो टू आएगा, फाइव और सेवन का डिफरेंस देखें तो टू आएगा, सेवन और नाइन का डिफरेंस देखें तो टू आएगा, नाइन इलेवन का डिफरेंस भी टू आएगा, इलेवन और थर्टीन का डिफरेंस भी टू आएगा, थर्टीन और फिफ्टीन का डिफरेंस भी टू आएगा। जब डिफरेंस सेम हो, ठीक है, जब डिफरेंस सेम हो तो मेथड क्या लगाना है आपने, one by difference into one by first term minus one by last term, ठीक है, one by first term minus one by last term. अब जो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म क्या है, देखिए नीचे डिनोमिनेटर देखना है, डिनोमिनेटर का ये है फर्स्ट पार्ट, ठीक है, इसको कहेंगे फर्स्ट टर्म और इसको कहेंगे फिफ्टीन को लास्ट टर्म, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू मेथड क्या बना, वन बाय डिफरेंस, डिफरेंस कितना है टू टू का है सब में, तो वन बाय टू आ जाएगा, ठीक है। One by first term, first term है आपकी थ्री है, minus one by last term है फिफ्टीन, तो यहाँ से one by two into fifteen और थ्री का एलसीएम क्या होगा, सॉरी थ्री और फिफ्टीन का एलसीएम, हाँ फिफ्टीन बन जाएगा, और जहाँ पे हमें थ्री इंटू फाइव करना पड़ेगा तो ऊपर भी फाइव हो जाएगा, तो फाइव माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या बना, one by two into five में से बन जाएगा फोर, फोर बाई फिफ्टीन, तो टू इंटू टू करेंगे फोर, तो टू बाई फिफ्टीन होगा इस क्वेश्चन का right answer, two by fifteen, option D होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए कितने सिंपल मेथड से मैंने निकाल दिया, ठीक है। I hope कि आपको बिल्कुल समझ आ गई हो, बट मैं फिर भी इसे बोलूँगा ये मेथड भी रॉन्ग है, क्योंकि जितना सिंपल हो सके हमें उतने सिंपल से ही इसे करना है। तो देखिए ट्रिक देखिए, एक और ट्रिक देखिए, जब भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए बस आपने चेक करना है कि डिफरेंस सेम होना चाहिए। जैसे इस क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है टू, तो जब भी डिफरेंस सेम होगा तो हमने क्या करना है, टर्में काउंट कर लेनी है, टोटल टर्म कितनी है, one two three four five six, total term कितनी है सिक्स, तो टोटल टर्म डिवाइड बाय क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट की मल्टीप्लाई। तो फर्स्ट टर्म क्या है थ्री, लास्ट टर्म क्या है फिफ्टीन, तो थ्री इंटू टू करेंगे सिक्स, तो टू बाई फिफ्टीन होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। I hope कि अब आपको ट्रिक अच्छे से समझ आ गई हो, ठीक है। अगर ट्रिक आपको अच्छी लग रही है, अच्छे से समझ आ रही है, तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और जो इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन उनको मिलती जाए। और मैं अभी भी बोल रहा हूँ, अभी हमारा बेस ही चल रहा है मैथ का टोटल, तो पूरी बेस की वीडियो अच्छे से आप रीड कर लीजिए ताकि आने वाले चैप्टर जैसे percentage, profit and loss, discount, average सब आपको अच्छे से समझ आ जाएंगे। और मैं टोटली आपको मैथ ट्रिक से ही पढ़ाऊंगा, पूरा मैथ आपको ट्रिक से ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। देखिए next question, one by one point five plus one by five point nine plus one by nine point thirteen plus one by thirteen point seventeen plus one by seventeen point twenty one, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ट्रिक के लिए सिर्फ देखना है कि डिफरेंस सेम है। वन और फाइव के बीच डिफरेंस कितना होगा, फोर। फाइव नाइन के बीच भी फोर का डिफरेंस है, नाइन और थर्टीन के बीच भी फोर का डिफरेंस है, थर्टीन और सेवनटीन के बीच भी फोर का डिफरेंस है, सेवनटीन और ट्वेंटी वन के बीच भी फोर का डिफरेंस है, ठीक है। तो सभी में डिफरेंस फोर है। तो जब डिफरेंस सेम हो तो आपने क्या करना है, नंबर ऑफ टर्म काउंट करनी है, one two three four five, five term है तो आपने फाइव लिख देना है। नीचे क्या करना है, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म क्या है वन, और प्रोडक्ट करनी है फर्स्ट और लास्ट टर्म की, तो लास्ट टर्म क्या है ट्वेंटी वन। अब फाइव और ट्वेंटी वन दोनों ऐसी टर्में हैं जो एक दूसरे के टेबल में नहीं आती, यानी कि ये कट नहीं होंगे, तो फाइव बाय ट्वेंटी वन ही होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो हम देख के ही ये कह, कहेंगे कि इसे हमें छोड़ देना चाहिए ताकि हमारा ये बहुत टाइम वेस्ट करवाएगा, बल बिल्कुल सिंपल है। देखिए मैंने ट्रिक से आपको बता दिया, टोटली ट्रिक से, ठीक है, बिल्कुल ही ये सिंपल है। देखिए हार्डली तीन चार या पाँच सेकंड लगे इसे निकालने के लिए, तो कितना टाइम आपका सेव हो रहा है। अगर मैं आपके लिए इतनी अच्छी ट्रिक बना रहा हूँ, इतने अच्छे वे से आपको समझा रहा हूँ, तो यार आप भी लाइक कर दीजिए वीडियो को, शेयर कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two plus one by ninety plus one by one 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 ten plus one by one three two. देखिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो आपने क्या करना है, देखिए अब हम इस, इसको सिंपल वे से सॉल्व नहीं कर सकते और वो भी हार्डली दस या बारह सेकंड में। तो आप देखिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए आपने क्या करना है, सबसे पहले डिनोमिनेटर वाली टर्म के फैक्टर देखने हैं। तो थर्टी आपका फाइव इंटू सिक्स करेंगे थर्टी आ जाएगा। फोर्टी टू के लिए सिक्स इंटू सेवन करेंगे सेवन इंटू एट करेंगे। अब सीरीज चेक कर लीजिए, five six seven, next eight आएगा तो एट इंटू नाइन करेंगे, बिल्कुल seventy two. Next nine into ten करेंगे नाइन्टी बन जाएगा, टेन इंटू इलेवन करेंगे तो वन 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 टेन बन जाएगा, इलेवन इंटू ट्वेल्व करेंगे तो वन थर्टी टू बन जाएगा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, डिफरेंस चेक करना है। डिफरेंस देखिए फाइव और वन के बीच डिफरेंस वन का, फाइव और सिक्स के बीच सॉरी वन का डिफरेंस, सिक्स और सेवन के बीच भी वन का डिफरेंस, सेवन एट के बीच भी वन का डिफरेंस, सभी के बीच वन का डिफरेंस बन रहा है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जब डिफरेंस सेम हो तो ट्रिक मैंने आपको बताई है, जब भी डिफरेंस सेम हो तो आपने क्या करना है, नंबर ऑफ टर्म डिवाइड कर देना है फर्स्ट प्रोडक्ट ऑफ फर्स्ट और लास्ट से, ठीक है। अब नंबर ऑफ टर्म कितनी है, one two three four five six seven, seven term है, ठीक है। तो नंबर ऑफ टर्म आपकी बन गई सेवन। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आप जहाँ से ही टिक लगा सकते हो बिना क्वेश्चन किए। देखिए ऑप्शन, सभी ऑप्शन देखिए, सेवन एक ही ऑप्शन में है, बट फिर भी आप कर लीजिए। नीचे क्या आएगा, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म क्या है थी आपकी फैक्टर की, फाइव इंटू लास्ट टर्म क्या बन रही थी, ट्वेल्व, तो फाइव इंटू ट्वेल्व, तो seven by five into twelve करेंगे तो सिक्सटी बन जाएगा, seven by sixty. Option B होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लग रही लगी हो। वीडियो अच्छी लगी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, ठीक है। और जो अपने नोट्स बना रहे हैं साथ साथ वो कमेंट भी ज़रूर किया करें कि सर अच्छी वीडियो बन रही है, कैसी आपको ट्रिक्स लग रही है, ताकि आने वाले चैप्टर में मैं और अच्छी अच्छी ट्रिक्स आपके लिए लाऊं और मैं आपको टोटली मैथ ट्रिक्स से ही पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you class.